हेलो गाइस, मैं हूँ BRB Shiva. Welcome back to my channel. तो आज की इस रीडिंग में हम देखेंगे कि कौन सा पार्टनर आपके लिए एकदम सुटेबल होगा, यानी कि आप उसको कैसे पहचानेंगी और किस तरह का पार्टनर आपकी लाइफ में आने वाला है और कौन सा पार्टनर होगा जिसको आप चूज़ करेंगे जो आपके लिए सुटेबल होगा, हम कैसे जानें। तो tarot की हेल्प लेते हैं। <clears throat> मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, बहुत खुश होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। तो आइए देखते हैं कि किस तरह का पार्टनर आपके लिए सुटेबल होगा। गाइस, ये एक जनरल रीडिंग है, आपसे रेजोनेट कर भी सकती है, नहीं भी कर सकती है, तो जितना आपसे रेजोनेट करे उसे रखिएगा, बाकी को जाने दीजिएगा। <clears throat> या जो भी पार्टनर आपकी लाइफ में आ रहे हैं वो आपके लिए सुटेबल हैं। सी देखिए, जो लोग अभी तक किसी भी रिलेशनशिप में नहीं हैं या मैरिड नहीं हैं, ठीक है, उनके लिए मैं आपको बता दूं, मैं अभी उन लोगों की भी बात करूंगी, उनके लिए मैं बता दूं कि उनकी लाइफ में जो अब जो लोग एंट्री करेंगे, जो अब उनकी लाइफ में, या हो सकता है जो लोग सेपरेटेड भी हों उनके लिए भी, जो अ-, अ-, अकेले हों या डिवोर्सीज हों, <clears throat> उनकी लाइफ में जो भी पार्टनर अब आ रहे हैं या आने वाले हैं, ये एक बहुत समझदार सुलझे हुए व्यक्ति होंगे। इनके पास इनका मतलब लाइफस्टाइल बहुत अच्छा होगा, अच्छा पैसा होगा इनके पास, अच्छी लग्जरी इनके आसपास होगी, इनके मतलब इनके पास घर भी अच्छा होगा, गाड़ियाँ भी होंगी और ये सब चीज़ें इनकी लाइफ में बहुत अच्छी होंगी, जो भी पार्टनर अब आपकी लाइफ में आने जा रहे हैं। <clears throat> ओके, मैंने अभी कहा ना आपसे कि जो लोग आ, सिंगल हैं या सेपरेटेड हैं या डिवोर्सीज हैं, जो लोग बहुत ज़्यादा ट्रॉमा से गुजर रहे हैं और बहुत जिनकी, जिन्हों, जिन्हों, जिनकी लाइफ में एकदम भी इस समय एक हैप्पीनेस नहीं है, बहुत सैडनेस है, बहुत अकेलापन महसूस कर रहे हैं, ऐसे लोगों की लाइफ में अब कोई अच्छा पार्टनर एंटर करने वाला है। हो सकता है उन लोगों की एनर्जीज कैच हो रही हों जिनको लाइफ में, जिनको अपने रिलेशनशिप में बहुत धोखे मिले हों, जिनके साथ एक बराबरी का व्यवहार ना किया गया हो, यानी कि लिया ज़्यादा गया हो, दिया कुछ भी नहीं गया हो, और ऐसे लोग जिनको, जिन्होंने बहुत ज़्यादा किया हो और इनको, इनको लगता हो कि इनको ठगा गया है, इनको छला गया है, लाइफ में इन्होंने जितनी भी चीज़ें करी हैं दूसरों के लिए, उसके रिटर्न में इनको कुछ भी नहीं मिला है, इसलिए ये, इसीलिए ये बहुत ज़्यादा डिप्रेस हैं। और ऐसे लोगों की लाइफ में जो पर्सन अब आने वाले हैं उनकी एनर्जी बहुत हाई होगी, वो इनको इन सारी प्रॉब्लम से, यानी कि जो भी इनका ट्रॉमा है, जो भी इनकी लाइफ में एक सैडनेस है, उस सैडनेस की चीज़ों से वो बाहर निकाल के लाएंगे। जी हाँ, मैंने कहा ना <clears throat> कोई लाइफ में आपके नया पर्सन, नया बंदा आते हुए मुझे नज़र आ रहा है, बिल्कुल एकदम नया पर्सन होगा। ये आपको अभी शायद कहीं से आपको छुप छुप के देखता होगा या आपके बारे में जानकारी हासिल कर रहा होगा। आपके एक होता ना, किसी को अपनी कोई पसंद आ जाता है तो उसके लिए कुछ लोग बहुत एक जानकारी हासिल करते हैं, इसलिए ताकि उनकी लाइफ में कभी आगे कोई प्रॉब्लम ना हो, उनको धोखा ना मिले। हो सकता है कोई ऐसा पर्सन हो जो दूर दूर से आपको देखता हो और आपकी लाइफ के बारे में कुछ छानबीन कर रहा हो, वो जानना चाहता हो कि आ, किस तरह के आप हो, उनके लिए सही हो कि नहीं। ऐसा कोई व्यक्ति मुझे आपके पास आता हुआ नज़र आ रहा है गाइस। अब इस व्यक्ति के मन में क्या है, अभी मैं अभी और भी कार्ड्स निकालूंगी। चीज़ें एकदम से ही मत वो कर लीजिएगा कि नहीं अब सब कुछ बहुत अच्छी बात है कि सब कुछ अच्छा ही हो, लेकिन हम पूरी तरीके से अच्छे से जानकारी करेंगे कि आपको कैसे पहचानना है कि वो बंदा जो है आपकी लाइफ में जो आ रहा है या बंदी आपकी लाइफ में आ रही है वो आपके लिए एकदम सही है। ये हम कैसे जानेंगे? <clears throat> लाइफ में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है खुशी। मैं जानती हूँ पैसा बहुत ज़रूरी है, मतलब बहुत ही ज़रूरी है, ज़िंदगी की बहुत सारी ज़रूरतों को पैसा ही पूरा करता है, लेकिन पैसा सब कुछ नहीं है। लाइफ में खुशी बहुत ज़रूरी है, लाइफ में आप दोनों का एक दूसरे से ईमानदार होना बहुत ज़रूरी है, इस एक दूसरे को समझना बहुत ज़रूरी है, एक दूसरे की केयर करना बहुत ज़रूरी है। देखिए, बड़ी अजीब सी एक बात है इस रीडिंग में कि एक की एनर्जी बहुत हाई आ रही है और एक की एनर्जी बिल्कुल इस वक्त लो आ रही है, है ना। एक पार्टनर की एनर्जी बिल्कुल उसके दिल में प्यार ही प्यार भरा हुआ है, उसके दिल में नए सपने भरे हैं, नई लाइफ में एंटर करने की खुशी भरी हुई है। लेकिन एक पार्टनर ऐसा हो सकता है पार्टनरशिप में भी ना हो, पर एक पर्सन अभी ऐसा मुझे दिखाई दे रहा है जो बहुत दुख में है, बहुत तकलीफ़ में है, बहुत परेशानी में है। लाइफ में उसने कोई बहुत ऐसी चीज़ों को फेस किया है जो चीज़ें हो सकता है बहुत सारी चीज़ें उसकी लाइफ से ख़त्म हो गई हों, बहुत सारी चीज़ें उसकी लाइफ से ख़त्म हो गई, यानी जो उनका पार्टनर उनको छोड़ कर चला गया होगा या कुछ भी ऐसा उनका है, कोई एक बहुत अच्छा फेज़ उनका चल रहा होगा लाइफ में, वो ख़त्म हो गया होगा। ऐसा उनको लगता है कि लाइफ अब रुक गई है, पर ऐसा नहीं है। चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं तो उसके बाद नई चीज़ें स्टार्ट होती हैं।
और आप कैसे जानें कि आपके लिए किस तरह का पार्टनर आपको सूट करेगा, आपके लिए अच्छा रहेगा, आपकी बेहतरी के लिए होगा और वो जीवन भर आपका साथ निभाएगा, हम उसको कैसे पहचान सकते हैं? पर ये तो फॉर श्योर है कि आपकी तरफ कोई बढ़ रहा है गाइस, कोई तो आपकी तरफ आ रहा है। Five of wands, two of wands, okay, wands की एनर्जी आ रही है, कुछ तो बढ़िया होने वाला है आपकी लाइफ में। हो सकता है अभी आप जिस सिचुएशन हो, उस सिचुएशन में बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा हो रहा है, बहुत कलह कलेश हो रही है, जीवन में एकदम ना अशांति फैली हुई है। इस अशांति से निकालने वाला कोई मुझे आपको दिखाई दे रहा है। आपने सोच लिया कि लाइफ अब ख़त्म हो गई है, आपने सोच लिया है। बहुत से ऐसे भी लोग हैं जो सिंगल हैं, जिनको उनकी पसंद का पार्टनर नहीं मिल रहा है, किसी को भी उनको लगता है कि कोई भी उनके लिए वो सूट करता है, वो थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, लेकिन फिर उनको अपने कदम पीछे खींचने पड़ते हैं, क्योंकि उनको थोड़े थोड़े ही टाइम में ऐसा लगने लगता है कि वो पर्सन उनके लिए सही नहीं है। ऐसे भी मुझे कुछ लोगों की एनर्जी यहाँ कैच होती हुई नज़र आ रही है। अब मैं आपको बता दूँ कि आपको पहचानना कैसे, Tarot हमें क्या गाइड कर रहा है। Tarot हमको ये गाइड कर रहा है, ये बता रहा है कि ऐसे पर्सन को जो बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड, जो बिल्कुल साफ-साफ बात, बात करता हो, और हो सकता है उसकी कोई बात आपको या किसी को बुरी भी लगती हो, पर ऐसा पर्सन आपके लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि ऐसे लोगों के मन में चीटिंग नहीं होती, इनके मन में जो भी होता है वही इनके मुंह में होता है, वो जो भी सोच रहे होते हैं वही बोल रहे होते हैं। इस तरह के लोगों को आप पहचानने की कोशिश करिएगा। अगर आपको कोई अप्रोच कर रहा है, आपकी लाइफ में कोई नया पार्टनर आ रहा है, या आप किसी पार्टनर की तरफ बढ़ रहे हैं, या हो सकता है कि फैमिली आपको, आपकी फैमिली किसी ऐसे पर्सन से आपको मिलाने की कोशिश कर रही हो, तो आपको ये सारी क्वालिटीज़ उनके अंदर देखनी चाहिए। उनका फैसला लेने का तरीका एकदम बिल्कुल साफ होगा, वो सोचेंगे नहीं चीज़ों को, मतलब हर चीज़ को देख के समझ के तभी वो करेंगे, किसी के कह देने से वो आगे नहीं बढ़ेंगे। चीज़ों को बहुत, ये पर्सन चीज़ों को ना बहुत समझेगा, बहुत समझदारी से हैंडल करेगा। और सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं कि इस पर्सन को कोई बेवकूफ़ नहीं बना सकता, इसके, इसके इनर विजडम बहुत है और बहुत खरा खरा बोलने वाला या बोलने वाली हो सकती है। ये पर्सन ऐसा है कि अगर आपको कोई किसी गलत चीज़ पे चुप करा देगा तो ये, ये फ़ौरन आपका साइड लेने खड़ा हो जाएगा, ये बोल देगा, ये बोल देगी कि नहीं ये गलत है, ये नहीं होगा। जिस तरह से आप एक बिल्कुल, अ, अ, इस तरह के पर्सन हो ना कि चुप रहने वाले हो, चीज़ों को सह लेने वाले हो, ये, ये जो बंदा ये आ रहा है आपकी लाइफ में, जो पर्सन आपकी लाइफ में आ रहा है, ये बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड है। तो इस तरह का अगर नेचर किसी का है और वो आपकी लाइफ में है तो वो आपके लिए एकदम करेक्ट पर्सन है गाइस।
इससे ना, इससे, इस इस पर्सन से ना कोई भी चीज़ें छुपा नहीं सकता, क्योंकि अगर किसी को लगता है कि अरे ये तो उधर देख रहा लो मैं इसकी ये ये वाली कुछ नुकसान कर दूँ, ये चीज़ चुरा लूँ, पर ऐसा नहीं है। ये देख कहीं भी रहा, इसका दिमाग, इसका ये फोकस है, बहुत फोकस्ड है ये बंदा। गलत बात को बर्दाश्त नहीं कर सकता ये इंसान, ये पर्सन गलत बात एकदम बर्दाश्त नहीं कर सकता है। और बहुत पॉसिबल ये भी है कि ये देखिए, हो सकता है कि ये पर्सन जो है आपसे थोड़े ज़्यादा बड़े हों, मतलब एक पार्टनरशिप में, एक रिलेशनशिप में मुझे दिखाई दे रहा है, अगर इस तरह का पर्सन आपके आसपास है तो आप ये भी एक पहचान कर सकती हैं कि इनकी एज थर्टी फाइव के नियर अबाउट होगी या इससे अबव भी हो सकते हैं। सेपरेटेड भी हो सकते हैं, सिंगल भी हो सकते हैं, हो सकता है ये डिवोर्सी भी हों, पर बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं, चीज़ों को बिल्कुल साफ-साफ बोलने वाले हैं, इनको चिकनी चुपड़ी बातें करनी नहीं आती हैं। ऐसे पहचानिएगा आप ऐसे शख्स को। अगर ये किसी बिज़नेस में है तो उस बिज़नेस में इनको ये बहुत सक्सेसफुल बिज़नेस है, या किसी हायर पोजीशन पे हो सकते हैं, या कोई इनका अच्छा किसी अच्छे जॉब में हो सकते हैं जिसमें ये एक अच्छे लेवल पे हों। और कैसे जान सकते हैं कि वो पर्सन आपके लिए एकदम एक्यूरेट है, सही है? देखिए, लाइफ में जो चीज़ें हो गई हैं, जिन चीज़ों पे अब आपका पास्ट मतलब क्या होता है, पास्ट मतलब पास्ट निकल गया, अब आप उस चीज़ पे आपका कोई भी कमांड नहीं है, आप उस चीज़ के लिए कुछ नहीं कर सकते हैं। इसलिए <clears throat> अगर पास्ट में कुछ गलत हुआ है, कुछ ख़राब हुआ है, तो हमेशा उसको भूलने की कोशिश करनी चाहिए, आगे बढ़ने की कोशिश करनी चाहिए, उसी चीज़ में अटके नहीं रहिए। उस चीज़ में अगर आप अटके रहे तो आगे नहीं बढ़ेंगे, और आगे बढ़ेंगे ही नहीं तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि लाइफ में आगे और क्या-क्या है आपके लिए। अगर कोई एक पार्टनर आपको छोड़ के चला गया है या वो किसी भी वजह से चला गया है, आ, हो सकता है वो इस दुनिया में ही ना हो, ऐसा भी किसी किसी के साथ हो सकता है, तो आप उसके साथ जा नहीं सकते हैं। आपको यहीं इसी दुनिया में रह के अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाना है। ऐसी सोच और ऐसी पॉजिटिविटी से आप आगे बढ़ेंगे तो चीज़ें लाइफ में हर किसी के लिए बहुत कुछ आ, होता है और वो चलने से ही मिलता है। ज़िंदगी एक होती है लेकिन कितनी लंबी होती है, उसमें कितनी सारी चीज़ें होती हैं। हम जब अपने पास्ट में नहीं अटक सके, जब हम वहाँ नहीं रुके, हम पास्ट से प्रेजेंट की तरफ आ गए हैं, तो हम फ्यूचर की तरफ भी जाएंगे। तो चीज़ें चलने से ही हमारी लाइफ में आएंगी।
और क्या देख सकते हैं आप, कैसे पहचानें। और मैंने गाइज अभी एक वैलेंटाइन स्पेशल शॉर्ट्स बनाए हैं, वो सब भी देखिए। जो भी आपके हर मूलांक के बारे में, यानी कि अगर आप नंबर वन हैं या नंबर टू हैं, किसी भी नाइन्थ नंबर तक, जो किसी भी मूलांक में, किसी भी तारीख में जन्मे हुए लोग, लोगों को किस तरीके से अपने पार्टनर के नंबर्स को चूज़ करना चाहिए। देखिए, अगर आप चूज़ करके, अगर आपके पास अभी टाइम है, आप किसी रिलेशनशिप में नहीं हैं, आप मैरिड नहीं हैं, तो आपको ऐसे अपने नंबर से उनके नंबर चूज़ करने चाहिए। मेरे वो शॉर्ट वीडियोस ज़रूर देखिएगा, वैलेंटाइन स्पेशल <clears throat> वो बस शुरू होने वाले हैं, उससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी, वो बहुत बहुत हेल्प मिलेगी आपको। अगर आप अपने लकी नंबर, आपके लकी नंबर के हिसाब से आपके पार्टनर का लकी नंबर चूज़ करते हैं तो लाइफ बिल्कुल डिफरेंट हो जाती है। चीज़ें, परेशानियाँ आती भी हैं तो एकदम निकल जाती हैं, क्योंकि आप एक दूसरे को समझेंगे, आप एक दूसरे ही के लिए बने हुए हैं। ठीक है ना। एक ही मैं आपको बता दे रही हूँ, हर मूलांक के लिए मैंने बनाया गया है, इसलिए प्लीज़ ज़रूर मेरे उन शॉर्ट वीडियोस को देखिएगा। कोई भी आपका नंबर हो, अपने नंबर के हिसाब से मैंने हर नंबर के लिए वीडियोस बनाए हैं। और कैसे जान सकते हैं आप, देखते हैं। बहुत ट्रैवल करने वाले होंगे। मैंने आपसे क्या कहा कि ये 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 शख्स कोई कोई मतलब है इसको तो ये ऐसा है ना, बिल्कुल कहते हैं ना, बिल्कुल धारदार कटार, कि इसके ऊपर जो गिरेगा वो खुद ही कट जाएगा। इसको इसको कुछ काटने की ज़रूरत ही नहीं है, इसकी ज़बान ही बहुत है। और ये बहुत मतलब बिल्कुल एक मूवमेंट करने वाला होगा। ये ये रुकने वाला पर्सन नहीं है एक जगह, मतलब ये चलते चलते रहना। हो सकता है इसका बिजनेस कुछ ऐसा हो कि इसको बहुत ज़्यादा बाहर आना जाना हो, ये भी हो सकता है कि इसको घूमने का बहुत ज़्यादा शौक है, बहुत ट्रैवल का शौकीन है ये पर्सन। और अपनी इस सफ़र में इसने ये जो अभी तक ये चल के आया है या आई है, इसने ज़िंदगी में बहुत कुछ देखा है, अच्छे बुरे की पहचान है इसको, इसको कोई बेवकूफ़ नहीं बना सकता। और इसके साथ जो पर्सन रहेगा उसको भी कोई बेवकूफ़ नहीं बना पाएगा, ये ढाल बन के खड़ा हो जाएगा उसके सामने। और स्पिरिचुअल भी है, ये भी एक पहचान मैं बता रही हूँ, ये सारी पहचान बता रही हूँ मैं, आप ध्यान से देखिएगा अगर आपके आसपास कोई ऐसा आपको अप्रोच करने की कोशिश कर रहा है या जो भी। <clears throat> ये स्पिरिचुअल भी है पर्सन, और इसको लाइफ में ना बहुत आगे आगे बढ़ते जाने की एक वो होती है। ये एक जब अगर किसी पोजीशन को इन्होंने पा लिया है तो उस पोजीशन से फिर और आगे बढ़ने की इनकी इच्छा होती है। बिल्कुल कहते हैं ना एक महत्वाकांक्षी लोग। ये सारी चीज़ें आप पहचानिएगा, देखिएगा। कोई भी चीज़ें जो छुपी हुई थी आपकी लाइफ से, जो चीज़ें आपको पता नहीं था, जिन चीज़ों के बारे में आपको पता नहीं था, उन चीज़ों की नॉलेज इस पर्सन से आपको मिल सकती है। और दूसरी चीज़ मैं बता दूं, आपकी सैडनेस से, आपकी मुश्किलों से ये पर्सन आपको निकाल के लाने वाला है।
कुछ थोड़ा और जान लेते हैं। आपके बारे में जानते हैं। सी देखिए, मैंने आपके बारे में जानते हैं। ये आपको, आपकी तरफ कोई प्यार का बिल्कुल दिल में प्यार भर के आपकी तरफ आ रहा है और आपने उसका प्यार एक्सेप्ट किया है। Knight of cups, page of cups, दिलों का आदान प्रदान हो रहा है, बातों का आदान प्रदान हो रहा है, दिल एक दूसरे से मिल रहे हैं, मतलब आप दोनों ही एक दूसरे के लिए एकदम परफेक्ट हैं। वो आपको ऑफ़र कर रहे हैं और आपने इस ऑफ़र को स्वीकारा है। चलिए एक गाइडेंस ले लेते हैं, बीआरबी कार्ड से गाइडेंस ले लेते हैं कि और आपको क्या करना चाहिए। सोलमेट सी, सोलमेट, मैं क्या कह रही हूँ आपसे, जो भी पर्सन अब आपकी लाइफ में आने जा रहा है उसमें ये सारी खूबियाँ देखिएगा। अगर कुछ डिफरेंट भी हो तो भी परखने की कोशिश करिएगा। यहाँ तक आके आपको इतनी, अब आप मेरे व्यूअर्स मतलब मेरे वीडियोस देख रहे हैं तो मैं, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपकी जो भी सिचुएशन है आपको धीरे धीरे इन चीज़ों की नॉलेज, क्योंकि मैं जो भी चीज़ें आपको बताती हूँ वो एकदम साफ़ और सही बताती हूँ। मैं और रीडर्स की तरह हमेशा सब कुछ लाइफ में अच्छा अच्छा होगा ऐसा नहीं होता है। जो चीज़ें सही है मैं वही आप तक पहुँचाती हूँ। और मैं आपसे बिल्कुल, जो भी लोग इस वीडियो से रेजोनेट कर रहे हैं, मैं देख लीजिएगा सोलमेट का कार्ड आया है, मैं इसीलिए आपके सामने शफल करती हूँ क्योंकि मुझे कभी बहुत पहले किसी ने कहा था कि आप कार्ड नहीं शफल करती हैं, वो मेरे जब मैं शॉर्ट वीडियोस बनाती हूँ तो मैं आपको <laughs> बता दूँ कि मैंने उनको भी जवाब दिया था कि शॉर्ट वीडियोस में सिर्फ हमें सिक्सटी सेकेंड का टाइम होता है, उसमें हम अगर कार्ड शफल करेंगे तो बताएंगे क्या, लेकिन फिर भी <clears throat> सोलमेट का कार्ड आया, ये आपका सोलमेट हो सकता है गाइस। इसलिए अपनी एनर्जीज से बाहर निकलिए, अपॉर्चुनिटीज़ जो मिल रही हैं उनको कैच कीजिए। ज़िंदगी बहुत बड़ी है और इसको जी के ही काटा जा सकता है गाइस, ठीक है। तो मैं आपसे फिर से आपको याद दिलाती हूँ कि मेरे वैलेंटाइन स्पेशल वीडियो ज़रूर देखिएगा गाइस, और ये एक timeless video है, आप जब भी इसको देखोगे ये आपको ज़रूर हेल्प करेगा। तो लाइक करिए क्योंकि आपका एक लाइक होता है मेरे लिए एक बहुत बड़े इनाम की तरह। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, एनर्जीज को क्लेम कीजिए। Thank you so much for watching. नमस्ते।